अस्सलाम अलेकूम और आम तुल्या वरकातों हूँ घे सारी मुहबबत आपके लिए घे सारा प्यार और में दे कि आप लोग बहुत अच्छे हैं आप लोग के दौा से मैं भी बहुत अच्छी हूँ रमजान का महीना में हैं बहुत मस्ते में हैं आप लोग भी मस्ते कीजिए और घे सारी दौाएं मेरे तरफ से आपके लिए आपके पैरेंस के लिए लेकिन आज मैं कुछ बात को लेकर आई हूँ हमारे भुदूर के बारे में कि कुछ बात को लेकर आई हूं, कुछ बात को लेकर मैं शेयर करना जाओंगे आप लोगे साथ में, लेकिन सबसे पहले उस मालिक के शान पर एक बात क्या, कि मेरे हिस्से से ज्यादा तुने मेरी ठाली में परोसा है, कितनी भी मुश्किल आए, आए मौला, मुझे तुछ पर भरोसा है, लेकिन चीन कर खाने वाले का कभी पेट नहीं बरता, और बाट कर खाने वाला कभी भूका नहीं रहता, लेकिन कुछ लोग ये कह जाते हैं, कि अगर नमाज में हुदूर का नाम आ जाए, तो वो नमाज नहीं होती है पहले अजान होती है उसके बाद नमाज होती है अगर अजान में नभी का नाम ना लिया जाए तो वो अजान होगी जब अजान ही नहीं जे तो नमाज कैसे होगी पहले अजान उसके बाद नमाज होती है तो मैं ये कहना चाहूंगी कि नभी को अपने जैसा कहने वाले अरे जमी से अपना साया तो उठा ले हमारे घुजर का कोई साया नहीं थे हम लोग आदमी हम लोग आम आदमी हमारे साया है क्योंकि हम लोग फरिश्टा नहीं है हम लोग इंसाने ये कहना है लेकिन नभी को अपने जैसा कहने वाले जमी सापना साया तो उठाले लेकिन नजाने कितने कावे बन गए होते अकिजत के जमी पे पढ़ गया होता अगर साया महम्मत का अगर काफित पे पढ़ जाता तो हो भी जन्नती होता खुदा ने इसलिए रखा नहीं साया मुहम्मद का जो लोग नभी को अपने जैसा कहते उनके लिए कहना है मैं मानते हूं नभी आपके जैसा एक शर्थ पर कौन्ची शर्थ कि चांद को टुक्रे करके दिखाओ फिर कहना अपने जैसा और डूबा हुँ सूर्थ बिलवाओ फिर कहना अपने जैसा अजी घर में बच्चों से तो अल्λα, अल्ला कहला सकते हो मगर कंकर से कलमा पढ़ओ फिर कहना अपने जैसा अजी मक्का मदीना जाना आना फिर जाना कोई कमाल नहीं और शिप पे जाके वापस आओ फिर कहना अपने जैसा मक्का मदिना तो दुनिया के अंदर है बाहर नहीं जिनके पास पैसा है वह आराम से जा सकते हैं मक्का मदिना तो उनके लिए कहना है कि मक्का मदिना जाना आना फिर जाना कोई कमाल नहीं अर्शिप जाके वापस आओ फिर कहना अपने गैसा लेकिन हिंदुस्तान को सबसे इंपॉर्टन बात ये है कि हिंदुस्तान को सबसे जो जरूरी क्या चाहिए हिंदुस्तान को एक्ता की जरुत है हम लोग एकता में रहेंगे तो सब कुछ मुम्किन है दुनिया में सब हो सकता है एकता में तो क्या कहना है कि तोड़े कोई ये फूल तो गुल्डान रो पड़े और उसके साथ साथ ये संतान रो पड़े ऐसे फसा बनाओ मेरे देश वासियो हिंदू का घर जले तो मुसल्मान रो पड़े हिंदू का घर जले तो मुसल्मान रो पड़े लेकिन जरूरत सजदा करवा थे इबादत कौन करता है अरे क्या हुआ तेरे माथे पर है ये सजदों के निशान कोई ऐसा सजदा भी कर जो जमीन पे निशान छोड़ जाए लेकिन समय के एक तमाचे की देर है प्यारे मेरी फकेरी भी क्या और तेरी बादशाही भी क्या जब खलास हो जाएगा आमाल से पैचान होते हैं इंसानों की महेंगे कपड़े तो पुतले भी पहनते हैं दुकानों में किसी को नाचिस नहीं समझना चाहिए क्योंकि पाने कितना ही गंदा त्यों नहों आग बुझाने के काम आते हैं आग बुझाने के काम आते हैं लेकिन क्या कहना है ये कहना के कुछ लोग ये कह जाते कि हुसैं तरस गई से पाने के लिए मैं कहद़े रचाओंगी कि मेरे घुसैं नहीं तरसे थे पाने के लिए पानी खुद तरस रहा था अलबिए हुसैं के लिए क्योंके हक की मिटटी पल इड़ ऑजाती अहल बाति की ईद हो जाती अगर सर ना देते नभी कभी सर तो सारी दुनिया ये जीद हो जाती सारी दुनिया ये जीद हो जाती लेकिन कुछ लोग कहते यार ये गरीब है इन से क्या बात करना है ये तो खरी हम लोग अमीर हम लोग अमीर के साथ भात लेंगे लेकिन उनको कहिना है कि ना देख कि हसना कभी फुटपात के फ़केरों को फिर बताना के गरीबी किदर से आई है और किसी के फगा कश्मे तंज न करना क्योंकि शाह मदिना के घर से आई है ये मिटी के बरतल ये तूटी चटाई एकारस से नादान क्या देखता है गरीबी तो मेरे महम्मद के घर में पली थी तो मेरे घर के सामान क्या देता है गरीबी मेरे महम्मद के घर में पली थी तो मेरे घर के सामान क्या देता है लेकिन फिर्दो को सरे हश्र समालेंगे महम्मद कमली में गरीबों को चपालेंगे महम्मद उम्मत को जहन्नम से बचालेंगे महम्मद डालेंगे खुदा और निकालेंगे महम्मद कितनी प्यारी बात कि डालेंगे खुदा और निकालेंगे महम्मद लेकिन हमारे वसूर क्या है? कि हुभहु शकल में इन्सान नजर आते हैं. वो साधे कप्रो में बी देशान नजर आते हैं. कुछ बढ़े होकर भी लगते हैं जैसे फकीर. हमारे सरकार तो चटाई पर भी सुल्तान नजर आते हैं. लेकिन अल्ला रसूल की बिसकुछ गहरी बात के लबो पे तुस्सम निगाहों में बिजली, क्यामत कहीं से चली आरही है खुदा के लिए अपनी नजरों को रोको, मेरे दिल की दुन्या लुटी जारही है क्योंके गए पर्दे में जब शाहि आरब तो सर नजर आया अरब का एन का परदा हता तो रब नजर आया क्योंकि बलगल उलाब कमाल ही कशफद दुजाब जमाल ही हसनत जमीव खिसाल ही सल्लू अलेह वालही चाहते हूं उसको हूं जिसका कोई जवाब नहीं ये इन्तिखाब कोई मामूली इन्तिखाब नहीं कसम खुदा की खुदा भी यही कह रहा है आई नभी मेरा जवाब तो तु है पर तेरा कोई जवाब नहीं मेरा जवाब तो तु है पर तेरा कोई जवाब नहीं लेकिन दुनिया जुकी है ये जिद्धों के सामने किसी के नहीं चलती नसीबों के सामने अरे हैया अर्लासला का कुस्तों ख्याल करो गूगल नहीं चलेगा फरिष्टों के सामने गूगल नहीं चलेगा फरिष्टों के सामने लेकिन कौन किसी के दुख के लिए रोता है सब को अपने ही किसी गम में रोना है लेकिन मैंने का किसी को नाजीद नहीं समझना चाहिए एक शेर मुझे याद आ गई गालिब शायर इंटर्नेशनल शायर आप लो जानते हैं वो कहते हैं कि हाथों के लटीरों पे मजज़ा है गालिब क्योंकि नसीब उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते है अभी हमारे लोकल में रायगांज में भी कुछ दिन पहला आंदोलन हुआ था कि हिंदु मुसलमान को लेकर मैं उनको यह कहना चाहंगी कि ऐसा हम लोग करें हिंदु को जो हिंदु है वो सिर्फ हिंदु को प्यार कर रहे हैं मुसलमान ऐसा नहीं है कि तोड़े कोई ये फूल तो गुलदान रो पड़े उसके साथ साथ ये संतान रो पड़े ऐसे फसा बनाओ मेरे देश वासियों हिंदू का घर जले तो मुसल्मान रो पड़े ऐसे फसा बनाओ और हिंदुस्तान को सबसे ज़्यादा इंपोर्टन बात यह है कि हम लोग एकता में रहेंगे तो सब हम लोग जंग जी सकते हैं तो यह कहना है कि मैं आज सोशल मीडिया पेच ले आए थी कि कुछ लोग हमारे हुजूर को अंसर्ण कह जाते हैं उनके लिए यह जबाब था क्योंकि हम लोग सुने मुसल्माने हम लोग उम्मती है हम लोग मुसल्मान जन्नत में जा नहीं सकते अब मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ जबके लग लग खुद कहते है कि उम्मती पहले जन्नत में जाएंगे मुसल्मान पहले जन्नत में जाएंगे तो मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ कि मुसल्मान जन्नत में जा नहीं सकता जब तक जनाबि पुन्डर मुहम्मद मुस्वा सल्वा अले वा सलम मेरे नभी का इशारा ना हो हम लोग जन्नक में नहीं जा सकते तो अपना ख्याल अपना ज्वाँ में याद रखे अल्ला हाफिज